हेलो दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो MIUI 14 के ऐप्स के रिलेटेड है, जिसके थ्रू जो है आप MIUI 14 के ऐप्स जो है काफी सारे जो है MIUI 13 के फोन्स के अंदर यूज कर सकते हैं। तो MIUI 14 के अंदर जो है काफी सारे ऐप्स के अंदर जो इंप्रूवमेंट की गई है, जैसे कि इंस्टॉलर हो गया, आपकी क्लॉक वर्जन हो गया, आपकी गैलरी हो गई, Gallery Editor हो गया और साथ ही साथ थीम स्टोर। तो आज के इस वीडियो में वही मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये है Redmi Note 10 Pro और जिसके अंदर जो है हम MIUI 13 का इंडियन वर्जन यूज कर रहे हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे MIUI version 13.0.10.0 है, एंड्रॉइड 12 के साथ आपको ये देखने को मिला है। इसके अंदर मैं आपको MIUI 14 के 6 ऐसे ऐप्स दिखाऊंगा और बताऊंगा क्या-क्या चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। तो जैसे कि आप इस टाइम पे स्क्रीन के ऊपर 6 एप्लीकेशन देख पा रहे होंगे, 1 2 3 4 5 6, इन छहों का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं, जैसे कि आप लोग किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं, मैं सपोज कीजिए गैलरी एप्लीकेशन है, इसको मैं इंस्टॉल करता हूं, तो आप देख पाएंगे जो इंस्टॉलर है आपको कुछ किस तरीका आपको आपके फोन में देखने को मिलता है। काफी लोगों ने जो है इस एप्लीकेशन को यूज भी किया होगा, बट काफी लोग जो है अभी भी इसको यूज नहीं करते। तो देख पा रहे हैं कुछ इस तरीका आपको आउटडेटेड और काफी पुराना जो है इंस्टॉलर यहाँ पे देखने को मिलता है। तो इसको चेंज करने के लिए सिर्फ आपने क्या करना है, ये जो इंस्टॉलर TBN file है इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद जो है आपका इंस्टॉलर जो है वो चेंज हो जाएगा, एक नई यूआई के साथ आपको वो देखने को मिलेगा। तो ये देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके का इंस्टॉलर जो है अब आपके फोन में आपको देखने को मिलेगा। तो आपने जो है इस इंस्टॉलर की फाइल को जो है एक बार इंस्टॉल करना है। उसके बाद जब भी कोई इंस्टॉल करेंगे तो आप जो है एक सिक्योरिटी टेस्ट करेगा और उसके बाद कुछ इस तरीके के नए यूआई के साथ आप ये सारी चीजें चेकआउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप ये नया इंस्टॉलर अपने फोन में पा सकते हैं। तो ये देखिए इस टाइम पे आप स्क्रीन के ऊपर जो है क्लॉक का अलार्म का जो है फीचर देख पा रहे होंगे। MIUI 14 में आपको कुछ इस तरह का लेआउट देखने को मिलता है और MIUI 13 में आपको कुछ इस तरह का लेआउट मिलता है। तो आप, आप जो है इसको भी अपने MIUI 13 फोन के अंदर यूज कर सकते हैं। तो सिर्फ उसके लिए आपको एक APK file को डाउनलोड कर लेना है, जो कि है ये क्लॉक वर्जन। इसके ऊपर आप टैप करेंगे और इसको अपडेट कर लेंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं इंस्टॉलर हमने जो है नया यूज किया है, तो अब आपको जो है नया इंस्टॉलर आपको देखने को मिलेगा जो कि सिक्योरिटी स्कैन करेगा और इस एप्लीकेशन को आपके फोन के अंदर इंस्टॉल कर देगा। और अब आप जो है एक नया क्लॉक का जो यूआई अपने फोन के अंदर आप यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप क्लॉक की एप्लीकेशन को भी अपडेट कर सकते हैं। तो जैसे कि अभी आप देख पा रहे होंगे जो File Manager का यूआई है वो काफी आउटडेटेड है और काफी ओल्ड है, तो इसको भी आप अपडेट कर सकते हैं। तो इसके लिए जो है आपको File Manager की जो एप्लीकेशन है उसको एक बार अपडेट कर लेना है, जो कि MIUI 14 में आपको जो नया File Manager देखने को मिला है, जिसमें आप फाइल्स को जो है काफी इजीली सर्च कर सकते हैं, किसी टाइप की फाइल को भी आप इजीली सर्च कर सकते हैं। तो एक नया तरीके का File Manager आपको देखने को मिलेगा। तो ये देखिए अब जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे, एग्री करेंगे, तो अब आपको एक नया लेआउट आपको देखने को मिलेगा। आपको सभी के सभी रिसेंट फाइलें, आपको स्टोरेज में कुछ इस तरह का नया यूआई देखने को मिलेगा। मोर पे आप टैप करेंगे तो और भी जो है फाइल्स के फॉर्मेट को आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं और एंड में आपको मी ड्राइव का ऑप्शन मिल जाता है और कुछ इस तरह का File Manager आप जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसमें कुछ इस तरह का यूआई भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है रिफ्रेश के बटन पे। तो देख पा रहे होंगे। तो ये एक नया यूआई जो है File Manager का आप, आप भी अपने फोन में यूज कर सकते हैं MIUI 13 के अंदर। जैसे कि मैंने बताया हम Redmi Note 10 Pro use कर रहे हैं और MIUI 13 का वर्जन उसमें रन कर रहे हैं।
अगली चीज़ें जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो है गैलरी से रिलेटेड। तो गैलरी के लिए आपको गैलरी मैनेजर और गैलरी एडिटर इन दोनों एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। मैं आपको बताऊंगा क्या क्या फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो एक बार जो है एक परमिशन को आपको देना पड़ेगा, क्योंकि आपने जब File Manager को इंस्टॉल करते हैं उसके बाद आपने कुछ परमिशन को यहाँ पे इनेबल करना पड़ता है। तो ये देखिए गैलरी की एप्लीकेशन जो है अब हमारे फोन में अपडेट हो रही है। जैसी गैलरी की एप्लीकेशन अपडेट हो जाएगी उसके बाद जो है हम गैलरी एडिटर है उसको भी अपडेट कर लेंगे। तो ये देखिए गैलरी की फाइल जो है अपडेट हो गई है। अगर आपको ऐसे एड्स देखने को मिलते हैं तो सेटिंग्स पे जाइए, एडवांस सेटिंग्स में जाइए, रिसीव रिकमेंडेशंस हैं इसको आप ऑफ कर देंगे। उसके बाद आपको इंस्टॉलर में कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलेगा। मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए अब गैलरी एडिटर को हम इंस्टॉल करते हैं जो सेकंड एप्लीकेशन है हमारी गैलरी से रिलेटेड। तो अब देखिए आपको ये नया इंस्टॉलर आपको देखने को मिलेगा और कोई भी रिकमेंडेशन अब आपको वहाँ पे उस पेज पे देखने को नहीं मिलेंगी। तो ये देख पा रहे हैं कोई भी रिकमेंडेशन आपको देखने को नहीं मिली है। ये सभी स्टेबल बिल्ड हैं और ग्लोबल और इंडियन फोन्स के लिए हैं। तो ये देखिए गैलरी और गैलरी एडिटर को भी हमने अपडेट कर लिया है। अब मैं आपको बताता हूँ गैलरी में आपको क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। अगर आप गैलरी में जाते हैं, किसी भी फाइल को जो है डिलीट करना चाहते हैं तो आप जो है डिलीट का ऑप्शन जो आपको एक नया देखने को मिलता है। पहले सिर्फ जो है आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता था कैंसिल एंड डिलीट। अब आपको यहाँ पे एक काफी चीजें यहाँ पे मेंशन की गई हैं, जैसे selected items will be remove from the cloud and all the sync devices to recently deleted items and will be permanently deleted after thirty days. तो एक नए तरीके यूआई और नए तरीके के बटन के साथ आपको ये चीजें यहाँ पे देखने को मिली हैं। यही नहीं, जैसे आप गैलरी एडिटर को अपडेट करते हैं उसके बाद जो है आपको और भी काफी सारी चीजें मिलती हैं। आप एडिटर के अंदर जाते हैं तो ये देखिए एडिटर के अंदर अगर आप जाएंगे, आप फिल्टर्स में जाते हैं तो आप किसी भी फिल्टर को जो है अपना फेवरेट फिल्टर बना सकते हैं। थोड़ी देर इस पर टैप कीजिए कुछ इस तरीके से, इस तरीके से आप टैप रखेंगे और ये स्टार के बटन पर टैप करेंगे तो अब जो है आप फेवरेट्स के अंदर जो है आपके जो जो फिल्टर आप यूज कर रहे होंगे वो सभी आपके फेवरेट के बटन के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही साथ एआई टूल के अंदर आपको आर्ट फ्रेमिंग का ऑप्शन मिला है, जिसके थ्रू जो है आप काफी सारे वाटर मार्क्स को अपने फोन के अंदर किसी भी फोटोग्राफ के अंदर आप ऐड कर सकते हैं कुछ इस तरीके के बॉर्डर से। ये फीचर जो है कुछ ही डिवाइसेस में काम कर रहा है इस टाइम पे। अगर आपके डिवाइस में काम करता है ये वाटर मार्किंग का तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। काफी अच्छे जो है वाटर मार्क का फीचर अब आपको गैलरी एडिटर के थ्रू यहाँ पे देखने को मिला है। इवन कई फोन्स में जो है आपको मोर में अगर आप जाएंगे तो आपको वहां पे एक रिकॉग्नाइज टेक्स्ट का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि हमारे फोन में इस टाइम पे देखने को नहीं मिल रहा है, बट कुछ फोन्स में वो आपको विजिबल होता है। तो फाइनली हमने क्लॉक, File Manager और गैलरी की दोनों फाइलें और इंस्टॉलर की एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया है। ये पांच फाइलें हमने इंस्टॉल कर ली हैं। अब लास्ट है हमारी थीम रिलेटेड। अब थीम के रिलेटेड जो है आप अपनी थीम एप्लीकेशन को अपडेट करेंगे, उसके बाद जो है आपको विजेट सेक्शन में एक थीम के काफी सारे नए विजेट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो ये देख पा रहे होंगे थीम का सेक्शन भी जो है हमारा अब अपडेट हो चुका है और अब जो है थीम के आपको काफी सारे नए विजेट्स भी आपको आपके MIUI 13 फोन में देखने को मिलेंगे। तो उसके लिए चलते हैं हम एक बार अपने पेज के ऊपर और विजेट सेक्शन में चलते हैं और अब आप देख पाएंगे यहाँ पे आपको थीम के रिलेटेड जो है काफी सारे नए विजेट्स यहाँ पे देखने को मिले। ये देख पा रहे होंगे आपको काफी सारे नए विजेट हैं। जो भी विजेट आपको पसंद है उसको आप यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे रख सकते हैं। काफी सारे नए विजेट्स की लिस्ट जो है अब आपको यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। अगर आप इनको रिमूव करना चाहें तो रिमूव भी कर सकते हैं। वापस जाएं तो आपको और भी काफी सारे जो नए विजेट्स हैं वहां पे आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं, जिनको आप अपनी स्क्रीन के ऊपर कुछ इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करके यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ नए फीचर्स जो हैं आपको MIUI 14 के अब आप भी अपने MIUI 13 के फोन के अंदर यूज कर सकते हैं। तो सभी फाइलों का लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जहां से आप इन सभी फाइलों को डाउनलोड करके अपने MIUI 13 के ऐप के अंदर जो है MIUI 14 के ऐप्स को इंस्टॉल कर पाएंगे, जो कि मैंने आपको Redmi Note 10 Pro के अंदर ठीक तरीके से वर्किंग करते हुए दिखाया। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।